पागल पन क्या होता है? जिस काम को करने से तुम्हारी रूप कापती है? आज मैं तुम्हें वो सोचने पर मजबूर करूँगा जिसे सोच सोच कर ना जाने तुम अपना कितना समय बरबात कर देते हो और इतना जिद्दी बनाऊंगा कि कोई भी तुम्हें जुखा न सके लेकिन इस सब के लिए तु ना सुक का लोग होता है ना माया भटकाती है और ना किसी का साया साथ देता है एक सर्फिरे मुसाफिर की तरह तुम्हें जिंदा दिल बनना होगा एक इतिहास रचना होगा क्या तुमने कभी किसी पागल इंसान को सड़क पर चलते ही आस्पताल में फिरते देखा है उस प पर नहीं पढ़ने वाला ठीक इसी तरह जब तुम अपने कैरेक्टर में इतना पागल पन भर लेते हो तब तुम्हारी कामियाभी के रास्ते धीर धीरे खुलने लगते हैं तुम्हें दुनिया की बातों से गालियों से या तानों से फर्क पढ़ना बंद हो जाता है तुम किसी भी चीज से नहीं डरते ना तुम्हें रिया के लेटेश्ट रील से फर्क पढ़ता है और ना तुम्हें रात पर जाकर अपने काम को करने के तकलिफ से कोई फर्क पढ़ता है ना तुम्हें दिन से फर्क पढ़ता है और ना ही देर रात से अगर फर्क पढ़ता है तो अपनों से लड़ने और घटिया जिदों को पूरा करने के लिए ही बोला गया है नहीं दोस्तों बिलकुल भी नहीं जिंदगी में एक बात हमेशा याद रखना इंटेलिजेंट लोग जिनकी कहानियों से इंस्पायर होते हैं असल में वो पागल लोगी हैं जो उस कहानी के हीरो होते हैं तभी तो दसवी क्लास में फैल हुए सचिन तेंदुरकर की बायोग्राफी महराश्टर के इस्टोरिकल बुक का पहला चैप्टर है सायद तेंदुरकर साहब में वो पागल पन ही था एक लड़का जिसे फुटबोल का बड़ा सोग था उसे एक दिन भहुत बड़ा फुटबोलर बना था लेकिन वो दिल की बिमारी और पैर की कमजोरी से परिशान था और जैसा कई सक्सेस्पुल लोगों के साथ हुआ था वैसे ही इसे भी डोक्टर ने साफ कहा दिया था कि ये लड़का कभी भी फिल्ड पर नहीं उतर पाएगा और अगर ऐसा हुआ तो ये मर जाएगा लेकिन उस पागल लड़के को क्या फर्क पड़ने वाला था डोक्टर की बाते उस पर बेहसर हो गई उस लड़के ने अपने दिल का उपरेशन कराया और फिर उत्रा मैदान पर और फुटबोल के एतिहास को ही बदल कर रख दिया और आज वो लड़का दुनिया का सबसे हाइश पेड एथलीट है मैं बात कर रहा हूँ फुटबोल के लेजेंड लियोनेल मैसी की जिसकी दीवान की दुनिया में इस कदर है कि फुटबोल के डाई आर्ट फैंस इन्हें भगवान मानते है अगर इन सभी में वो पागलपन वो जिद नहीं होती अगर इने भी लोगों की बातों से फर्क पढ़ना सुरू हो जाता तो सायद आज ये लाको करोडों लोगों की इंस्पिरेशन नहीं होते कोन कहता है नैचर और सिगनेचर कभी बदलता नहीं बस एक चोट की जरुरत है अगर उंगली पर लगी तो सिगनेचर बदल जाता है और दिल पर लगी तो नैचर बदल जाता है अगला एक साल सिर्फ और सिर्फ एक साल पागलपन को सोब दो खुद के किरदार को पागल बना लो एक ऐसा पागल सरफिरा जो आप नए आयतिहास रचने को तयार है एक ऐसा पागल जवन जो आप सिर्फ अपनी काम्यावी के पीछे भागने को तयार है एक ऐसा पागल रही जिसे अब कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि उसके रास्ते में कितने काटे हैं कितनी मुस्किले हैं कि पीछे मुड़कर मत देखो, अगले एक साल तक इस बात की परवा करना छोड़ दो, कि किस की सागाई हैester किसकी साधी है, कौन सो रहा हैर कौन किसकी याद में रो रहा है, इन सबी बातों को अगले एक साल के लिए भूला दो, बस ये एक साल पागल पन के नाम कर दो, सायद इ इस एक साल के पागलपन वाली महनत और सिद्धत तुम्हें इतना काम्याब कर दे कि गालियां देने वाले भी तुमारे लिए तालियां बजाने को मजबूर हो जाएं। फिर मिलता है नेक्स्ट वीडियो में एक पाउरफल मोटिवेशन के साथ जैहिंद वंदे मातराम।